हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आभासी आकार के बारे में। इससे पहले प्रीवियस वीडियो में हमने स्टार्ट किया था बच्चों आंख से। सबसे पहले हमने देखा कि आंख क्या होती है, कि ये मानव जो मनुष्य के शरीर का एक महत्वपूर्ण अंग है जो वस्तुओं को देखने के काम में आती है। फिर हम इसके भाग पर गए बच्चों, हमने श्वेत पटल को पढ़ा, कॉर्निया को पढ़ा, परितारिका, पुतली, लेंस, पक्ष्माभी पेशियां, दृक तंत्रिकाएं, रेटिना, सभी चीजों के बारे में अध्ययन किया। और फिर बच्चे हमने पढ़ा नेत्र की समंजन क्षमता की किस प्रकार पक्ष्माभी पेशियां लेंस के आकार को परिवर्तित करती है, तो वस्तु चाहे कहीं भी स्थित है उसका प्रतिबिंब हमारी आंख पर बना देती है। इन सभी चीजों को पढ़ते हुए बच्चे हमें यह पता चला कि हमारी आंख में कई बार कुछ डिफेक्ट्स भी आ जाते हैं, कुछ दोष भी आ जाते हैं। जैसे निकट दृष्टि दोष था कि दूर की वस्तु दिखाई नहीं दे रही है। हमने दूर दृष्टि दोष पढ़ा कि निकट की वस्तु दिखाई नहीं दे रही है। हमने जरा दृष्टि दोष पढ़ा कि दोनों ही चीजें दिखाई नहीं दे रही, न पास की वस्तु न दूर की वस्तु। फिर हमने उसके उपाय के अंदर हमने द्विफोक्सी लेंस यूज लिया। इसके बाद में बच्चों हमने पढ़ा अबिंदुकता कि हमें समान दूरी पर रखी ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज रेखाओं के बीच में अंतर दिखाई नहीं देता है। इसके इलाज के लिए हमने बेलनाकार लेंस यूज में लिया था। इसी कड़ी में आज हम पढ़ रहे हैं आभासी आकार। ये क्या चीज होता है? बहुत ही शानदार सी चीज है बच्चों। आपने कभी देखा होगा कि ये जो टेलीफोन या फिर बिजली के जो खंभे होते हैं, इन्हें आप बिल्कुल पास खड़े होकर के देखते हो तो ये आपको बहुत बड़े दिखाई देते हैं, और इन्हीं खंभों को जब आप दूर जाकर के देखते हो तो ये आपको बहुत छोटे से दिखाई देते हैं। यही है बच्चों आभासी आकार का कंसेप्ट। चीजों को समझना सारा टॉपिक मैक्सिमम थ्योरी का है। मैंने आपको यह बताया कि बिजली या टेलीफोन की ऊंचाई वाले से जो खंभे होते हैं वो दूर से अधिक ऊंचे दिखाई देते हैं, और आंख द्वारा किसी वस्तु का छोटा या बड़ा दिखाई देना वो किस पर निर्भर करता है बच्चों? वो आंख पर बने कोण पर निर्भर करता है। चीजों को समझना, मैंने आपको क्या कहा कि जो बिजली का खंभा है उसे मैं बिल्कुल पास से देख रहा हूं तो वो मुझे बड़ा दिखाई दे रहा है, लेकिन उसी खंभे को मैं दूर से देख रहा हूं तो वो खंभा मुझे छोटा दिखाई दे रहा है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा बच्चों इसलिए है कि किसी भी वस्तु का बड़ा दिखाई देना या फिर छोटा दिखाई देना वो हमारी आंख पर बने कोण पर निर्भर करता है, और उस कोण को हम नाम देते हैं बच्चों दर्शन कोण। क्या नाम देते हैं? दर्शन कोण। इस दर्शन कोण पर निर्भर करता है कि कोई वस्तु हमें बड़ी दिखाई देगी या फिर छोटी दिखाई देगी, और दर्शन कोण क्या होता है इसके बारे में भी हम डिस्कस करते हैं।
वस्तु को आंख के समीप लाने पर इसके द्वारा आंख पर बनने वाला दर्शन कोण जितना अधिक होगा, वस्तु उतनी ही बड़े आकार की दिखाई देगी। दर्शन कोण को बच्चों अल्फा से रिप्रेजेंट करते हैं, अक्सर अल्फा या बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। चीज को समझना क्या है, देखना बच्चों, ये एक बहुत बड़ा खंबा है, ठीक है, ये एक बहुत बड़ा खंबा है, समझना इस चीज को। इस खंबे को बच्चों मैं यहां से देख रहा हूं, यहां पर मेरी आंख है, मैं बिल्कुल पास से देख रहा हूं। अब देखना आप, ये खंबा मुझे कैसा दिखाई देगा, ये खंबा मुझे, ये दर्शन कोण होता है बच्चों, ये दर्शन कोण होता है। उसके टॉप बिंदु और ये जो डाउन बिंदु होता है, मतलब उसके सिरों से अपने यूं मिला देते हैं आंख तक, तो ये बनने वाला कोण होता है वो होता है दर्शन कोण, ठीक है बच्चों। ये बनने वाला कोण क्या कहलाता है, ये दर्शन कोण कहलाता है। अब बच्चों मैं क्या करूं, इसी वस्तु को समझना, ये तो था, ये वाली वस्तु ये पास में थी। अब मैं क्या कर दूं बच्चों, अगर इस वस्तु को मैं दूर ले जाऊं, इसी हाइट की है, इस वस्तु को मैं दूर रखूं, इसी हाइट की वस्तु है लेकिन इसको मैंने दूर रख दिया अब की बार, है ना, ये थोड़ी सी दूर है, आंख से दूर है अब। तो देखना बच्चों, अब दर्शन कोण आंख पर क्या बनेगा, सॉरी, अब दर्शन कोण हमारी आंख पर क्या बनेगा, कुछ ये वाला, है ना, ये यहां पर तो सेम ही है। अब जो बनने वाला दर्शन कोण है वो छोटा हो गया, पहले वाला दर्शन कोण क्या था बच्चों, बड़ा था। तो हमें वस्तुएं बड़ी कैसे दिखाई देती है बच्चों, हमें वस्तु तब बड़ी दिखाई देती है जब दर्शन कोण का मान बड़ा हो तो वस्तु बड़ी दिखाई देगी, जब दर्शन कोण का मान छोटा है तो वस्तु क्या दिखाई देगी, हमें छोटी दिखाई देगी। ये चीज किस पर डिपेंड करती है, ये दर्शन कोण पर डिपेंड करती है। चीजें समझ में आई? मैं इस चीज को थोड़ा सा और एक्सप्लेन करता हूं। ये पी क्यू ऑब्जेक्ट था, पहले यहां था फिर यहां है, और जो पहले जो मान था ये वाला, इसे मैं अल्फा नाम देता हूं, और ये वाला जो मान है इसे मैं बीटा नाम देता हूं, दर्शन कोण के मान को। ठीक है बच्चों, अब हम बात करते हैं। चित्र से स्पष्ट है कि जब P वस्तु को PQ स्थान पर रखा जा रहा है, सबसे पहले PQ स्थान पर रखा जा रहा है तो बनने वाला दर्शन कोण क्या है बच्चों, वो अल्फा है। अब वस्तु का स्थान चेंज कर दिया हमने, तो वस्तु का स्थान हमने चेंज कर दिया, अब क्या है वस्तु बच्चों आंख से दूर लेकर के गए तो बनने वाला दर्शन कोण बीटा है, तो वस्तु हमें क्या दिखाई दे रही है, वस्तु हमें छोटी दिखाई देने लगी। अगर इसी चीज को बच्चों मैं इसी वस्तु को और ज्यादा समीप लेकर के आऊं, और ज्यादा समीप लेकर के आऊं, तो बनने वाला दर्शन कोण क्या हो जाएगा बच्चों, और बड़ा हो जाएगा। वस्तु मुझे क्या दिखाई देगी, और अधिक बड़ी दिखाई देगी।
तो इस प्रकार, हालाँकि देखो तीनों कंडीशंस में वस्तु का वास्तविक आकार बराबर है, लेकिन दर्शन कोण का मान चेंज हुआ है तो वस्तु का आकार हमें छोटा या बड़ा दिखाई दे रहा है। तो बच्चों ये जो सूक्ष्मदर्शियां, दूरदर्शियां आदि प्रकाशिक यंत्र होते हैं, इनमें दर्शन कोणों का मान बढ़ाकर ही वस्तुओं का आभासी आकार बढ़ाया जाता है। इसलिए हमें जब दूर स्थित छोटी वस्तुओं को बड़ा देखना होता है तो हम उसे आँख के समीप लाते हैं। कभी भी देखना बच्चों आप, कोई भी दूर पड़ी वस्तु आपको साफ दिखाई नहीं देगी। क्यों? क्योंकि आपकी आँख का उसके साथ बनने वाला दर्शन कोण छोटा है। अगर आप उसी ऑब्जेक्ट को पास में ला करके देखोगे तो दर्शन कोण बड़ा हो जाएगा और आपको वो ढंग से दिखाई देगी। कोई भी सुई है उसमें आपको धागा पिरोना है तो आप दूर से करके देखिए, आपको नहीं पता चलेगा, क्योंकि उस सुई के छेद से आपकी आँख का दर्शन कोण छोटा है। लेकिन जब आप उसी सुई को आँख के यहां पास में ला करके फिर उसमें धागा पिरोगे तो आपको दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि अब उस सुई के उस छोटे से छेद से बनने वाला दर्शन कोण पहले की अपेक्षा बड़ा हो गया है। चीजें समझ में आई? ठीक है। फिर है स्वच्छ आँख के लिए एक चीज और चीज को नोट करना। मैंने अभी आपको यह बात बताई थी कि दूर स्थित छोटी वस्तुओं को बड़ा देखने के लिए हम आँख के पास लाते हैं, लेकिन आँख के पास लाने की भी बच्चों एक सीमा होती है। स्वच्छ आँख के लिए वो सीमा है बच्चों 25 सेंटीमीटर, प्रीवियस वीडियो में बता करके आया हूं। यह दूरी क्या कहलाती है? स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कहलाती है और इसे कैपिटल डी से रिप्रेजेंट करते हैं, 25 सेंटीमीटर। यह स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है। यदि उपयुक्त लेंस की सहायता से सूक्ष्म वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बना ले तो प्रतिबिंब द्वारा आँख पर बनने वाला कोण भी बड़ा होगा और वस्तु हमें बड़ी दिखाई देगी। यही सूक्ष्मदर्शी का सिद्धांत होता है। सूक्ष्मदर्शियां क्या होती है बच्चों? हमें क्या होता है, जो छोटी सी चीज है ना, उसका हमारी आँख के साथ बनने वाला दर्शन कोण छोटा होता है। बहुत सूक्ष्म सी चीज है, उसका हमारी आँख के साथ बनने वाला दर्शन कोण छोटा है, हमें वस्तु दिखाई नहीं दे रही है। तो ये जो सूक्ष्मदर्शियां होती है वो क्या करती है बच्चों, सूक्ष्मदर्शियों के अंदर लेंस लगे होते हैं, तो वो लेंस क्या करते हैं, उस छोटी सी वस्तु का बड़ा सा प्रतिबिंब बना लेते हैं। अब वो बड़ा सा प्रतिबिंब हम आँख से देखते हैं, कुछ हमारे समीप भी आ गया, कुछ बड़ा भी हो गया, तो अब क्या होगा कि हमारी आँख से उस प्रतिबिंब का जो बनने वाला दर्शन कोण है उसका मान अधिक हो जाएगा और वस्तु हमें क्या दिखाई देगी बच्चों, बड़ी दिखाई देगी। ठीक है ना बच्चों।
अब देखिए आप आगे कि जब वस्तुएं बहुत दूर स्थित होती है, कुछ एक वस्तुएं हैं बच्चों जैसे तारे हैं, चांद है, ये सारे हमसे बहुत दूर स्थित है, हालांकि इनका आकार बहुत बड़ा है लेकिन ये हमसे दूर स्थित होने के कारण इनका हमारी आंख के साथ बनने वाला दर्शन कोण छोटा होता है। इन्हें हम पास तो बच्चों ला नहीं सकते, तो हम क्या करते हैं, हम दूरदर्शी यूज में लेते हैं और दूरदर्शी की हेल्प से उसमें जो लगे हुए लेंस है उनकी हेल्प से उस दूर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब आंख के समीप बना लेते हैं और प्रतिबिंब से आंख पर बनने वाला कोण क्या हो जाएगा बच्चों, बड़ा हो जाएगा और वस्तु हमें क्या दिखाई देगी, बड़ी दिखाई देगी। तो मैंने बच्चों आपको दो चीजें बताई है यहां पर कि सूक्ष्मदर्शी और दूरदर्शी। सूक्ष्मदर्शी पास स्थित छोटी वस्तुओं को देखने के काम आती है, दूरदर्शी दूर स्थित वस्तुओं को देखने के काम आती है और दोनों की दोनों ही इसी सिद्धांत पर काम करती है। वो क्या काम करती है बच्चों, ये दोनों ही दर्शन कोण को बढ़ाने वाला काम करती है, ठीक है ना। अगर सूक्ष्मदर्शी की बात करूं तो उसके पा-, अपने पास कोई छोटी सी ऑब्जेक्ट है, उसे हम देख नहीं पा रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, उसी ऑब्जेक्ट को सूक्ष्मदर्शी की हेल्प से देखना स्टार्ट करते हैं। सूक्ष्मदर्शी क्या करती है बच्चों, उसमें जो लगे हुए लेंस है उनकी हेल्प से वो उस वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब निर्माण करती है और बड़ा प्रतिबिंब को जब हम आंख से समीप से देखते हैं तो बनने वाला दर्शन कोण बड़ा हो जाएगा, जिससे वस्तु हमें क्या दिखाई देगी, बड़ी दिखाई देगी। यही बच्चों दूरदर्शी में करते हैं कि जो वस्तुएं दूर स्थित है जिनका हमारी आंख के साथ बनने वाला दर्शन कोण छोटा होता है, तो दूरदर्शी के अंदर लगे हुए लेंस क्या करते हैं, उस वस्तु का प्रतिबिंब हमें समीप अनुभव करवाते हैं, जिससे कि उस प्रतिबिंब और हमारी आंख के बीच बनने वाले दर्शन कोण का मान बड़ा हो जाता है और वस्तु हमें बड़ी दिखाई देती है। इसके बाद में आता है बच्चों कोणीय आवर्धन या फिर आवर्धन क्षमता। ये क्या होती है? कोणीय आवर्धन या फिर आवर्धन क्षमता पढ़ते हैं बच्चों इसके बारे में कि किसी प्रकाशिक यंत्र की कोणीय आवर्धन क्षमता कोणीय आवर्धन के कारण होती है। किसी प्रकाशिक यंत्र की दर्शन कोण बढ़ाने की क्षमता को क्या कहते हैं बच्चों? किसी भी प्रकाशिक यंत्र के दर्शन कोण बढ़ाने की क्षमता को हमने क्या नाम दिया है? आवर्धन क्षमता कहते हैं। ठीक है बच्चों, चीज समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है, ठीक है, मैं इस चीज को थोड़ा सा और एक्सप्लेन करता हूं।
समझना आप आवर्धन क्षमता क्या होती है। सबसे पहले आवर्धन क्षमता या फिर कोणीय आवर्धन की परिभाषा को आप समझिए। ये क्या होती है? ये होती है कि किसी प्रकाशिक यंत्र की, किसी प्रकाशिक यंत्र की दर्शन कोण बढ़ाने की क्षमता को क्या कहते हैं? आवर्धन क्षमता कहते हैं। किसी भी प्रकाशिक यंत्र के दर्शन कोण बढ़ा देने की क्षमता को हम क्या कहते हैं? प्रकाशिक कोणीय आवर्धन या फिर आवर्धन क्षमता कहते हैं। देखिए आप, ये कोई एक वस्तु थी बच्चों, ये कोई एक वस्तु है, इसका हमारी आंख के साथ जो बनने वाला दर्शन कोण है वो है अल्फा, ठीक है। ये वस्तु इस जगह पर थी, यहां पर वस्तु तो पी क्यू है लेकिन ये जगह ए पर थी। अब ये वस्तु को मैं क्या करता हूं, बी जगह पर रख देता हूं इसी वस्तु को, पी आर क्यू को। अब क्या है बच्चों, इसका प्रतिबिंब जो है वो क्या बनेगा, वो बड़ा बनेगा। क्यों? क्योंकि इसका बनने वाला दर्शन कोण क्या हो गया है, बड़ा हो गया है। <coughs> अब दर्शन कोण क्या हुआ, बीटा हो गया। पहले कितना था, अल्फा था। तो बच्चों अगर हमें यहां पर आवर्धन क्षमता निकालनी है तो आवर्धन क्षमता क्या होगी? आवर्धन क्षमता होगी जो बड़ा जो दर्शन कोण है उसके बटा में जो छोटा दर्शन कोण है, यह मान होता है आवर्धन क्षमता। अगर फिजिक्स की लैंग्वेज में परिभाषा इसकी बताऊं तो वो बच्चों ये होगी, किसी प्रकाशिक यंत्र से बने प्रतिबिंब द्वारा आंख पर बनने वाला दर्शन कोण बीटा तथा बिना यंत्र के केवल आंख से देखने पर वस्तु पर बना कोण अल्फा का अनुपात आवर्धन क्षमता कहलाता है। ये बच्चों हमारी आंख उस वस्तु को सीधा ही देख रही थी, इस जगह पर था, फिर हमने कोई लेंस वगैरह लगाया, इस ये प्रतिबिंब जो है वो समीप सेट हो गया, अब बनने वाला दर्शन कोण बीटा है। तो आवर्धन क्षमता की परिभाषा क्या होती है कि प्रकाशिक यंत्र की हेल्प से प्रतिबिंब को नजदीक लाकर के बड़ा दर्शन कोण बीटा बटा में बिना प्रकाशिक यंत्र के केवल आंख से देखने पर बनने वाला दर्शन कोण अल्फा का अनुपात आवर्धन क्षमता एम कहलाता है। तो बच्चों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।